हेलो एब्रिवन कैसे आप सभी तो आज के इस वीडियो में हम सिखेंगे कि टैली में जो भी डेटा है हमारे बास ठीक है देबुक में या फिर सेल्स रजिस्टर पर्च रजिस्टर किसी भी चीज में तो उन चीजों को हम अलग फॉर्मेट में कैसे बेज़ेंगे जिसलिए में है आप इसको एक्सल में बेज सकते हैं पीडियब बना सकते हैं जेपीजी बना सकते हैं ठीक है तो एक तरह से डेटा को एक्सपोर्ट करना है रसीद को एक्सपोर्ट करना है ठीक है जो भी हमारे पास डेटेल्स बनाई गई है इंक्वाईरी की उसको एक्सपोर्ट कर स तो आएए समझते हैं export कैसे करना है, जिस चीज को export करना है उसको सामने रखें, जैसे ये पूरी अगर आपको report भेज़नी यहाँ, जैसा दिख रहा है वैसा ही पूरा report आपको भेजने है, तो ये सामने रखा, हमने, यहाँ पर export दे रखा है, एक्सपोर्ट पर क्लिक किया, current option, current पर क्लिक किया, अब देखे, file format के पीडियफ, आप और भी चीजों में export कर सकते हैं, आप पीडियफ बना सकते हैं, एक्सफल की sheet में ले जा सकते हैं, Excel में ले जाने से फाइदा है होगा, कि calculation कर सकते हैं, कोई छाटने का काम होगा, आप छाटने का काम कर सकते हैं, कि सिर्फ payment की details दीखे, सिर्फ contract की details दीखे, ठीक है, या debit amount दिखे, जो भी चीजे आपको manage करने है, Excel में manage कर सकते हैं, तो Excel में ले जाने तो configure करना पड़ेगा आपको यहां पर details भरनी पड़ेगी तो configure पर आईए यहां पर दिखे लिखा है file format file format पर आएंगे अब देखे आपको एक्सले आपर select रहने एक्सले स्प्रेट दे रहा है इंटर किया में नीचे आएंगे कहां पर भेजा जा रहे इक्सपोल्ट टू एक्सपोल्ट टू ऑप्शन पर लोकल ड्राइब यूज करना ठीक है फोल्डर पाथ जो है किस फोल्डर में जा रहा है तो फोल्डर पाथ के select किया अब देखे select from drive इंटर किया अब कहां ले जाने द्राइब ड्राइब कहीं पर ले जा सकते के लिए टो मैं pen drive लगी हुई है तो मैं pen drive में रखने का क्रियास कर रहा हूं edrive में टालेक्ट जा रहा है आप edrive के किसी फोल्डर में भी ले जा सकते हैं इड्राइब में टैली फोल्डर में ले जाने अब देखें यहां पर फाइल नेंट भी आप चेंज कर सकते हैं जैसे हमने लिख दिया रिपोर्ट यहां पर इंटर करना है और नाम देना है तो रिपोर्ट नाम आगे इजेह डीटेल्स बरने न किया क्या बरना है फाइल का फॉर्मेट सेलेकotz सब्राना है कहां पर बेजा जा रहा है लोकल्ड्र苑 यानि कम्प्योटर की ड्राइब स्में जो लगा हुआ है ठिक उसके बाद फोल्डर पाथ, इड्राइब में टैली नाम के प्ोल्डर में जाए है किस नाम से जा रहे रहे हैं रिपोर्ड नाम से में बाहर आजए को कि 機會 ऐसकर चाहे नहें इस घृविल्बिय沒錯 करना है मैनेज्फट कर सकते और से व्यादि हैजोडना debit note या purchase register किया गया है इस purchase का हमें एक रसीच जनरेट करना है ठीक है यह रसीच अल्टर पी करके आप प्रिंट तो कर सकते हो लेकिन इसे पीडियप बनाना है तो अल्टर ई करेंगे एक स्कोर्ड का shortcut है यहां पर दे भी रहा है ठीक है तो अल्टर ई अब देखे करेंट ऑप्शन यूज़ करना है अब देखे यह एक्सल में जा रहे है जो हमने लाज्ट ट वर्मेट को चेंज करना है किस में ले जाने जैपीज या पीडियएफ और भी फॉर्मेट है एस्टीमल एकसेमल तो मुझे पीडियफ जनेरेट करें तो हमने पीडियफ पे क्लिक किया ठीक है इंटर किया अब देखें यहां पर और भी चीज़े दे रही है एक्सपोर्ट सेम तिंग जैसे हमने पहले वाले में किया कहां पर भीजने है इसका नाम भी चेंज कर सकते हैं इसका नाम क्या है पर्चेश हमने उसका नाम दूसरा रख दिया इसका पर्चेश हो गया इसका नाम चेंज हो गया तो यहां पर भरने के बाद आप इसको यानि my computer this PC ठीक है eDrive में Tally वाले में हमने रखा हुआ है तेकी पर्चर डिटेल्स आया रिपोर्ट नाम से आया आप इसको किसी को भी शेयर कर सकते हैं आप WhatsApp कर सकते हैं इमेल कर सकते हैं जो भी रिपोर्ट है चाहे रसीध है आप उसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं ठीक है यह वीडियो आपको समझ में आई होगी आप इसको प्रयास करके खुछ से देख सकते हैं थैंक यू झाल कर सकते हैं आप झाल झाल